ट्रक पर माल लोड कर रहे ये कोई आम मजदूर नहीं, बल्कि पाकिस्तान के सुपरस्टार क्रिकेटर बाबर आजम, शाहीन शाह अफरीदी, मोहम्मद रिजवान वगैरह हैं, जिनकी ऑस्ट्रेलिया में जमकर फजीहत हुई है। आपको बता दें कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम तीन टेस्ट मैचों की सीरीज खेलने के लिए ऑस्ट्रेलिया पहुँची है। वर्ल्ड कप के शर्मनाक प्रदर्शन को भुलाकर पाकिस्तानी टीम इस सीरीज में हिस्सा लेगी। क्रिकेट की दुनिया की दो बेहद मजबूत टीमों के बीच होने वाली सीरीज की शुरुआत 14 दिसंबर से होने जा रही है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया पहुँचते ही पाकिस्तानी टीम को शर्मसार होना पड़ गया। पाकिस्तान जैसी टीम के साथ ऑस्ट्रेलिया में जो हरकत हुई है और पाकिस्तानी टीम को जो बेइज्जती उठानी पड़ी है, उसे देखकर हर कोई हैरत में है। हुआ यह है कि पाकिस्तानी खिलाड़ी आज ऑस्ट्रेलिया के सिडनी एयरपोर्ट पहुँचे, लेकिन वहाँ लैंड होते ही पाकिस्तानी खिलाड़ियों का स्वागत होने के बजाय उनकी इंटरनेशनल बेइज्जती हो गई। दरअसल एयरपोर्ट पर पाकिस्तानी टीम को रिसीव करने एक परिंदा तक नहीं पहुँचा था, जिसके चलते मजबूरन इन सुपरस्टार खिलाड़ियों को खुद ही अपना सामान ट्रक में लादकर होटल जाना पड़ा। पाकिस्तानी खिलाड़ियों के अपमान का यह वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। वायरल हो रहे वीडियो में पाकिस्तानी प्लेयर्स अपने अपने सामान को खुद ट्रक में लादते हुए दिखाई दे रहे हैं। सिडनी एयरपोर्ट पर ना तो ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट बोर्ड का कोई प्रतिनिधि पहुँचा और ना ही कोई सरकारी अफसर उन्हें रिसीव करने के लिए वहाँ मौजूद था। यहाँ तक कि पाकिस्तानी एम्बेसी का भी कोई अधिकारी सिडनी एयरपोर्ट पर अपनी टीम को लेने नहीं पहुँचा था, जिसके चलते पाकिस्तानी क्रिकेट टीम की फजीहत हो गई। पाकिस्तानी खिलाड़ी काफी देर तक एयरपोर्ट पर लोगों का इंतजार करते रहे, लेकिन कोई नहीं आया। ये देखकर खिलाड़ी हक्का बक्का रह गए। आखिरकार मजबूर होकर उन्हें खुद अपना सामान ट्रक पर लादना पड़ा। किसी भी देश की नेशनल टीम और उसके इंटरनेशनल खिलाड़ियों के लिए वाकई में ये बहुत शर्मिंदगी वाली घटना है। कहा जा रहा है कि इस घटना से पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड भी बेहद गुस्से में है। बता दें कि आमतौर पर जब कोई क्रिकेट टीम विदेशी दौरे पर जाती है तो वहां उस देश के दूतावास यानी एम्बेसी के अधिकारी अपनी टीम के खिलाड़ियों को रिसीव करने एयरपोर्ट पहुंचते हैं, लेकिन पाकिस्तानी टीम को लेने के लिए एयरपोर्ट पर कोई नहीं आया, न पाकिस्तानी दूतावास के अधिकारी और न ही ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट बोर्ड का कोई नुमाइंदा। यहां तक कि खिलाड़ियों के लिए बस का भी इंतजाम नहीं था, जिसके चलते उन्होंने खुद एक ट्रक का इंतजाम किया और उन्हें खुद ही ट्रक में अपना सामान लादना पड़ा। गनीमत ये रही कि पाकिस्तानी खिलाड़ियों की हालत देखकर ऑस्ट्रेलिया के दो मुकामी लोगों को तरस आ गया और उन्होंने ट्रक में सामान लोड करने में पाकिस्तानी टीम की मदद की। ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट बोर्ड के किसी अधिकारी का एयरपोर्ट पर ना होना भी हैरत की बात है, क्योंकि दो देशों के बीच जब कोई सीरीज तय होती है तो टीम के आमने जाने की तारीख और वक्त सब पहले से दोनों क्रिकेट बोर्ड को पता रहता है।
सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे वीडियो पर लोग पाकिस्तान और उसकी टीम का जमकर मजाक उड़ा रहे हैं। गौरतलब है कि वर्ल्ड कप 2023 में पाकिस्तानी टीम के बेहद ख़राब परफॉर्मेंस के बाद बाबर आजम को कप्तानी से हटा दिया गया है। शान मसूद को नया कप्तान बनाया गया है, जिनकी कप्तानी में पाकिस्तानी टीम ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टेस्ट सीरीज खेलने मैदान पर उतरेगी, लेकिन उससे पहले उनकी भारी भरकम बेइज्जती हो गई है।